दोस्तों, नमस्कार। नई MG Hector hybrid जी, हम दोस्तों, भारत में जल्द ही MG Motors अपनी पॉपुलर SUV MG Hector का facelift hybrid विकल्प लॉन्च करेगा। आपको बता दें कि इंटरनेशनल मार्केट में व्यूलिंग अल्माज एसयूवी भारत में MG की बेजिंग के साथ Hector के नाम से आती है। अब इंटरनेशनल मार्केट में व्यूलिंग मोटर्स अल्माज हाइब्रिड का facelift launch हो चुका है और जल्द ही उम्मीद है कि भारत में भी MG Motors का यह facelift आपको हाइब्रिड इंजन के साथ अब मिलने वाले इंजन के विकल्प में देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम आपको कुछ खास features के बारे में बताएंगे जो MG Motors की इस SUV MG Hector facelift में आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरुआती अगर एक्सटीरियर से करें तो नए MG Hector facelift के एक्सटीरियर डिमेंशन में आपको कोई बदलाव नहीं मिलेंगे। इसके डिमेंशन अभी मिलने वाले Hector जैसे ही आपको मिलेंगे, पर एक्सटीरियर में आपको MG की बेजिंग के साथ नया और आकर्षक फ्रंट ग्रिल मिलेगा और 17 या 18 इंच के एलुवे व्हील्स, नए रंग या ड्यूअल टोन रंग के विकल्प, नई हाउसिंग के साथ फॉग लैंप जैसे कुछ features इस एसयूवी के एक्सटीरियर features के कुछ हाइलाइट्स है। अगर इंजन और प्रदर्शन की बात करें तो भारत में MG Motors की यह Hector SUV अब मिलने वाले और गियर बॉक्स के विकल्प में ऑफर किया जाएगा, जिसमें 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन जो 140 पीएस की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करता है। यह इंजन आपको मैनुअल और सीबीटी के गियर बॉक्स ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। दूसरे इंजन के विकल्प में 2.0 लीटर का डीजल इंजन आपको मिलेगा जो एक सौ छियासठ पीएस की पावर और 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा करता है। यह इंजन भी आपको मैनुअल और सीबीटी के गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। और तीसरे ऑप्शन में MG Motors की Hector सब 2.0 लीटर तक के हाइब्रिड पेट्रोल इंजन के ऑप्शन में आ सकती है, जो कि दो इलेक्ट्रिक मोटर्स के साथ आएगा। यह हाइब्रिड सीबीटी के स्टैंडर्ड गियरबॉक्स के ऑप्शन में ऑफ र किया जाएगा। एक्सईबी में आपको अब मिलने वाले मल्टीपल ड्राइविंग मोड और मल्टीपल ट्रैक्शन मोड के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर इंटीरियर features की बात करें तो एसयूवी में advanced technology, high standard steel body, 360 degree around view camera, tyre pressure monitoring system, hill launch assistant, downhill control जैसे शानदार सेफ्टी के features देखने को मिलेंगे। भारत में लॉन्च होने वाली MG Motors की Hector SUV का यह facelift hybrid के ऑप्शन में अगर लॉन्च होता है तो आप इसे पसंद करेंगे या फिर नहीं।